हेलो चिल्ड्रन, हमारे आज के वीडियो में हम रेजिस्टर, इंडक्टर और कैपेसिटर के सीरीज सर्किट को समझेंगे जब हम इसे एक एसी सोर्स से कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक रेजिस्टर है, इंडक्टर है और कैपेसिटर है और इन तीनों को हमने सीरीज में कनेक्ट किया हुआ है और इन्हें जो वोल्टेज हम दे रहे हैं ये वोल्टेज है साइनोसॉइडल वोल्टेज यानी कि एसी वोल्टेज। अब चलो हम सीधा इसके फेज डायग्राम से स्टार्ट करते हैं। इसके फेजर डायग्राम से हम शुरुआत करते हैं। मान लेते हैं ये एरो रिप्रेजेंट कर रहा है वोल्टेज ऑफ रेजिस्टर। तो चिल्ड्रन, हमने पिछले वीडियो में देखा था रेजिस्टर का वोल्टेज और रेजिस्टर का करंट दोनों में कोई फेज डिफरेंस नहीं होता। तो अगर ये वोल्टेज ऑफ रेजिस्टर है तो ये हो जाएगा करंट, क्योंकि रेजिस्टर के वोल्टेज और करंट में कोई फेज डिफरेंस नहीं होता। अब चिल्ड्रन, इंडक्टर में करंट लैग होता है, पिछले वीडियो में हमने देखा था इंडक्टर में करंट लैग होता है, यानी कि इंडक्टर में वोल्टेज लीड होता है। अगर करंट लैग होगा तो वोल्टेज लीड होगा। तो ये है करंट जो रेजिस्टर से पास हो रहा है, यही करंट इंडक्टर से भी पास होगा, यही करंट कैपेसिटर से भी पास होगा। रीजन तीनों सीरीज में है। तो ये जो करंट है जो रेजिस्टर से पास हो रहा है, यही करंट इंडक्टर का भी है, यही करंट कैपेसिटर का भी है, क्योंकि तीनों सीरीज में है। तो चिल्ड्रन, इंडक्टर में करंट लैग होता है, यानी कि इंडक्टर में वोल्टेज लीड होता है बाय 90 डिग्री। तो फेजर डायग्राम में हम लीडिंग बनाते हैं एंटी क्लॉकवाइज जाके। तो अगर मैं करंट से एंटी क्लॉकवाइज जाऊं 90 डिग्री तक तो मुझे वोल्टेज ऑफ इंडक्टर मिल जाएगा, क्योंकि इंडक्टर का वोल्टेज लीड करता है करंट से बाय 90 डिग्री। तो इंडक्टर का वोल्टेज ये, ये हो गया। अब कैपेसिटर में यही वोल्टेज लैग करता है 90 डिग्री से। तो अगर ये करंट है, अगर हम 90 डिग्री क्लॉकवाइज जाएं, लैगिंग करते वक्त हम क्लॉकवाइज जाते हैं, तो ये है वोल्टेज ऑफ कैपेसिटर। तो ये बन गया इसका फेजर डायग्राम। नेट करंट ये है, ये रेजिस्टर का वोल्टेज है, ये कैपेसिटर का वोल्टेज है और ये इंडक्टर का वोल्टेज है। चिल्ड्रन, वोल्टेज ऑफ इंडक्टर और वोल्टेज ऑफ कैपेसिटर एक दूसरे के 180 डिग्री है। ध्यान से देखो, voltage of inductor, voltage of capacitor एक दूसरे के 180 डिग्री है, यानी ये माइनस हो जाएंगे। तो इस फेज डायग्राम को मैं ऐसा भी बना सकता हूं, यह है वोल्टेज ऑफ रेजिस्टर और इन दोनों को माइनस कर देते हैं, तो ये हो जाएगा V L minus V C.
तो मान लेते हैं अगर ये 10 वोल्ट है और ये 3 वोल्ट है तो नेट बचेगा कितना? 7 वोल्ट ऊपर की तरफ। और ये है करंट जो रजिस्टर के साथ है। अब चिल्ड्रन, ये है वोल्टेज ऑफ रेजिस्टर और ये है voltage of inductor minus voltage of capacitor. Okay, अब ये दोनों, अब ये जो वोल्टेजेस हैं इनका नेट वोल्टेज निकालने के लिए हमें वेक्टर एनालिसिस करना पड़ेगा। चिल्ड्रन, फेजर डायग्राम में हम वेक्टर एनालिसिस कर सकते हैं। मुझे पता है वोल्टेज स्केलर होते हैं, लेकिन फेजर डायग्राम में हमें वेक्टर एनालिसिस करना पड़ता है क्योंकि ये दोनों वोल्टेज 90 डिग्री के एंगल पे है, तो हमें, अ, वेक्टर एनालिसिस करना पड़ेगा। तो चिल्ड्रन, जो नेट वोल्टेज होगा वो इन दोनों का रिजल्टेंट होगा। ये है नेट वोल्टेज, और नेट वोल्टेज का फॉर्मूला क्या हो जाएगा चिल्ड्रन? यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं ना। ये है we are और ये है V L minus V C. यहाँ से लेके यहाँ तक we are है और यहाँ से लेके यहाँ तक V L minus V C है। तो नेट वोल्टेज क्या हो जाएगा by Pythagoras theorem? Under root voltage of resistor का square plus voltage of inductor minus voltage of capacitor the whole square. तो ये है नेट वोल्टेज। इन तीनों का नेट वोल्टेज क्या है? इन तीनों का जो नेट वोल्टेज है वो तो वोल्टेज ऑफ सोर्स है। तो हम ऐसा लिख सकते हैं, voltage of source is given by under root voltage of resistor का square plus voltage of inductor minus voltage of capacitor का स्क्वायर। तो अगर इसका वोल्टेज पता है, इसका वोल्टेज पता है, इसका वोल्टेज पता है, तो हमें इसका वोल्टेज मिल जाएगा। यहाँ डायरेक्ट एडिशन नहीं करना है चिल्ड्रन, यहाँ पे फेजर मैथमेटिक्स आ जाता है, इसीलिए हमें वेक्टर एडिशन करना पड़ता है। तो ये रहा वेक्टर एडिशन। ये फॉर्मूला है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसे आप याद रखेंगे। It is a very very important formula. अब चिल्ड्रन, करंट और नेट वोल्टेज के बीच में एक एंगल है, इस एंगल को हम फाई बोल देते हैं। Let, let phi be the phase difference between current and voltage. तो चिल्ड्रन, वोल्टेज है वीपी साइन ओमेगा टी, तो करंट क्या हो जाएगा? करंट हो जाएगा आईपी साइन ओमेगा टी, और इन दोनों के बीच में एंगल फाई है ना, फाई का फेज डिफरेंस है, फाई का एंगल है इन दोनों के बीच में। और चिल्ड्रन, वोल्टेज से, नेट वोल्टेज से अगर आप क्लॉकवाइज जा रहे हो तो करंट मिलेगा। ध्यान से देखो इस, इस ट्रायंगल को। नेट वोल्टेज से अगर क्लॉकवाइज गए तो करंट मिलेगा, मतलब करंट लैग कर रहा है, लैग कर रहा है इसलिए करंट में माइनस फाइव आएगा। अब चिल्ड्रन ये करंट लैग इसलिए कर रहा है क्योंकि हमने वी एल को बड़ा मान लिया। देखो हमने यहाँ पे डायग्राम में भी वी एल को बड़ा बनाया है। कोई जरूरी नहीं है कि वी एल ही बड़ा हो, वोल्टेज ऑफ इंडक्टर बड़ा हो ये कोई जरूरी नहीं है, कैपेसिटर का वोल्टेज भी बड़ा हो सकता है। अगर कैपेसिटर का वोल्टेज बड़ा होता तो ये जो नेट वोल्टेज है ये ऊपर नहीं नीचे बनता, ये net voltage V L minus V C नहीं होता, V C minus V L होता, करेक्ट ना। नेट वोल्टेज ऊपर नहीं होता, नेट वोल्टेज नीचे होता अगर वी सी बड़ा होता तो। तो ये V L minus V C नहीं होता, ये V C minus V L होता, ये भी V C minus V L होता, और यहाँ पे माइनस की जगह प्लस साइन आता। तो चिल्ड्रन पर इस फॉर्मूले को आप याद रख, याद कर सकते हो क्योंकि V L minus V C करो या V C minus V L करो, द होल स्क्वायर करोगे ही आप, तो वो होल स्क्वायर की वजह से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो यही फॉर्मूला सही है। लेकिन अगर हम इंडक्टर के वोल्टेज को छोटा मान लेते हैं और कैपेसिटर के वोल्टेज को बड़ा मान लेते हैं तो यहाँ पे माइनस साइन की जगह यहाँ प्लस साइन आ जाता, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो चिल्ड्रन वोल्टेज ऑफ सोर्स का ये फॉर्मूला है, हमने अभी अभी देखा। अब मैं काम करता हूं, इस पूरे फॉर्मूले को डिवाइड बाय करंट कर देता हूं। तो voltage of source upon current is equals to under root ये वोल्ट। अब ये करंट जब स्क्वायर के अंदर जाएगा, स्क्वायर रूट के अंदर जाएगा, तो ये करंट का स्क्वायर हो जाएगा ना। देखो यहाँ पे मैंने डिवाइड बाय आई किया है, लेकिन यहाँ पे स्क्वायर रूट है तो यहाँ डिवाइड बाय आई स्क्वायर कर, आई स्क्वायर करना पड़ेगा, plus V L upon I. अब यहाँ पे क्यों आई स्क्वायर नहीं किया? क्योंकि रूट भी है और यहाँ पे स्क्वायर भी है, करेक्ट। रूट भी है और यहाँ स्क्वायर है, तो यहाँ पे आई स्क्वायर लिखोगे तो आई स्क्वायर का स्क्वायर हो जाएगा, I to the power four हो जाएगा, तो यहाँ पे सिर्फ आई लिखो, minus voltage of capacitor upon I the whole square. तो मैंने सबको आई से डिवाइड कर दिया। Children voltage divide by current तो ऑपोजिशन टू करंट होता है, रेजिस्टर होता है, पर यहाँ पे सिर्फ रेजिस्टर है क्या? नहीं, यहाँ पे रेजिस्टर भी है, इंडक्टर भी है, कैपेसिटर भी है। तो यहाँ पे वोल्टेज डिवाइड बाय करंट को कहा जाएगा इंपिडेंस। इंपिडेंस क्या है? Impedance is the Opposition to current by RLC circuit. तो इंपिडेंस क्या होता है? आरएलसी सर्किट जो मिल के अपोजिशन करती है करंट को, मिल के अपोज करता है, रेजिस्टर इंडक्टर कैपेसिटर मिल के अगर अपोज करता है तो उसे हम इंपिडेंस कहते हैं। अकेला रेजिस्टेंस अपोज करता है तो, सॉरी, अकेला रेजिस्टर अपोज करता है तो रेजिस्टेंस, अकेला इंडक्टर करंट को अपोज करता है तो इंडक्टिव रिएक्टेंस, अकेला कैपेसिटर रेजिस्ट करता है करंट को तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस, और अगर तीनों मिलके अपोज करेंगे करंट को तो तीनों के मिलके जो वर्ड है वो होगा इंपिडेंस, और इंपिडेंस को हम रिप्रेजेंट करते हैं जेड से। तो ये हो गया इंपिडेंस। तो impedance is equals to under root voltage of resistor divide by current of resistor, V by I, ये तो आर होता है, तो ये हो जाएगा R square plus voltage of inductor upon current, ये तो होता है इंडक्टिव रिएक्टेंस, तो ये हो गया X L minus voltage of capacitor upon current, ये होता है कैपेसिटिव रिएक्टेंस यानी कि एक्स सी। तो चिल्ड्रन यहाँ से हमें इंपिडेंस का वैल्यू मिल गया, impedance is equals to R square plus X L minus X C the whole square. तो ये इंपिडेंस क्या है? Net resistance offered by, it is the net opposition, resistance word गलत होगा, it is the net opposition offered by resistor, inductor, capacitor, तीनों मिलके जो करंट को अपोज करते हैं वो होता है Z। तो children Z is the net opposition that the current will face because of resistor, inductor and capacitor. अब चिल्ड्रन ये पाइथागोरस थ्योरम जैसा दिख रहा है थोड़ा थोड़ा, तो यहाँ से हम एक ट्रायंगल बना सकते हैं, इसको याद करने के लिए हम एक ट्रायंगल बना सकते हैं। ये है रेजिस्टर आर, ये एक्सएल माइनस एक्ससी और ये है जेड। तो Z is under root R square plus XL minus XC the whole square, और इनके बीच का जो एंगल होता है वो फाई होता है। Phi is the angle between resistance and impedance. तो यहाँ से आपको कॉस फाई की वैल्यू मिल जाएगी। कॉस फाई की वैल्यू होती है आर बाई जेड। यहाँ से आपको tan phi की वैल्यू भी मिल जाएगी। tan phi होता है XL minus XC upon resistor. तो मैंने कॉस फाई tan phi क्यों निकाला ये आपको बाद में पता चल जाएगा, पर एक बार ये ट्रायंगल मिल गया तो आप cos phi tan phi sine phi जो फाई निकालना है वो निकालो। एक बार ट्रायंगल मिल गया उसके बाद ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकालना कोई बड़ी बात तो है नहीं। ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्यों निकाला थोड़ी देर बाद आपको पता चल जाएगा। पर चिल्ड्रन इंपिडेंस का फॉर्मूला यहाँ पे जबरदस्त इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेट इंपिडेंस का फॉर्मूला और वोल्टेज ऑफ सोर्स का फॉर्मूला।
और ये दोनों फॉर्मूले कब ट्रू है? जब R L C series circuit बनेगी तब ट्रू है। और ये फाई क्या है? फाई है नेट वोल्टेज और नेट करंट के बीच का एंगल, ये भी आपको याद रखना है। Phi is the phase difference between voltage and current, ये मैं आपको पहले लिखा चुका हूँ। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को आपको याद रखना है। अगर ये याद नहीं रहेंगी तो आपको आर एल सी सर्किट में बहुत दिक्कत आएगी। अगला कंसेप्ट है कि आर एल सी सर्किट में कितना पावर यूज होता है। तो चलो ना, आप सबको पता है पावर होता है वी आई, पावर का बेसिक फॉर्मूला इंस्टेंटेनियस पावर। और अगर आपको एवरेज पावर निकालना है तो एवरेज पावर हो जाता है integration of this instantaneous power divide by time period. ये हो गया एवरेज पावर। तो जो एवरेज पावर होगा, so I can say that the average power is equals to integral of voltage into current. Voltage है V peak sine omega T और जो करंट है वो है I peak sine omega T. अब यहाँ पे आप प्लस फाइव भी लिख सकते हो, माइनस फाइव भी लिख सकते हो। करंट को आप लीडिंग भी मान सकते हो, लैगिंग भी मान सकते हो, एंड रिजल्ट सेम ही आने वाला है। तो मैं लैगिंग मान रहा हूं, मैं माइनस फाइव लिख देता हूं, या लीडिंग मान के प्लस फाइव लिख देता हूं, जो भी। तो प्लस फाइव लिख दिया। अगर आप माइनस फाइव लिख दोगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक वोल्टेज हो गया, यहाँ से लेके यहाँ तक करंट हो गया, D T upon time period T from zero to T. तो जो एवरेज पावर हो जाएगा वो हो जाएगा फ्रॉम वीपी कांस्टेंट है, आईपी कांस्टेंट है, इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। VP constant, IP constant, zero से लेके टी बचा क्या, sine omega T plus phi into sine omega T the whole divide by T D T. अब चलो ना, अब आपको मैथमेटिक्स का नॉलेज लगेगा। Two sine A sine B, ये चीज होती है cos of A minus B minus cos of A plus B. तो ये ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो जो पावर हो जाएगा, एवरेज पावर जो कंज्यूम हो रहा है वो हो जाएगा VP IP by T integration from zero to T. अब चलो यहाँ पे टू होना चाहिए, इसके पास टू नहीं है, तो एक काम करते हैं, यहाँ पे टू मल्टीप्लाई कर देते हैं और टू डिवाइड कर देते हैं। तो यहाँ जबरदस्ती एक टू और टू का हमने मल्टीप्लीकेशन डिवीजन कर दिया। तो टू ये हो जाएगा ए और ये हो जाएगा बी। तो रिजल्ट होगा cos of A minus B, इसको इसमें से माइनस कर दो, omega T plus phi, A minus B करना है ना, ए माइनस बी करोगे तो क्या बचेगा, omega T plus phi minus omega T, तो सिर्फ फाई बचेगा, minus cos of A minus B, sorry A plus B, तो ये हो जाएगा two omega T plus phi plus phi D T, और यहाँ पे एक टू एक्स्ट्रा डाला है ना, तो ये टू यहाँ पे हमने लिख दिया। अब चिल्ड्रन ये हो जाएगा V P I P by two T, phi तो एक कांस्टेंट है, कॉस फाई एक कांस्टेंट है, कॉस फाई को इंटीग्रेट करेंगे with respect to time D T, तो क्या आएगा, कॉस फाई इंटू टी, ठीक है। कॉस फाई सिर्फ फाई है यहाँ पे, कोई टाइम का वेरिएबल नहीं है यहाँ पे, तो ये कांस्टेंट हो जाएगा। माइनस यहाँ पे देखो टी है और हम इंटीग्रेट कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो कॉस को इंटीग्रेट करोगे तो आएगा sine two omega T plus phi upon two omega from zero to capital T. तो ये हो जाएगा V P I P by two T, पहले हर जगह कैपिटल टी डाल देंगे तो ये हो जाएगा। और हाँ चिल्ड्रन, अगर आप इसमें लिमिट्स डालोगे तो इसमें लिमिट डाल के आंसर ज़ीरो हो जाता है, वो मैं दिखा नहीं रहा हूँ। पहले अगर हम कैपिटल टी डालेंगे, फिर स्मॉल, फिर स्मॉल टी को ज़ीरो डालेंगे, तो कैपिटल टी और ज़ीरो डालने के बाद ये पूरा टर्म ज़ीरो हो जाता है। ओके, तो this entire term will become zero. तो बचेगा क्या, कॉस फाई, और छोटू टी की जगह हम कैपिटल टी डाल सकते हैं, तो ये और ये कट जाएगा। तो आंसर होगा V peak I peak divide by two cos phi. तो इसको ऐसा लिखा जा सकता है V peak divide by root two I peak divide by root two cos phi. Two को मैंने इस तरह से रूट टू रूट टू लिख दिया। अब peak voltage divide by root two, sinusoid में क्या होता है, साइनोसॉइडल फंक्शन में peak voltage divide by root two क्या होता है, R M S voltage. I peak divide by root two R M S current into cos phi. तो ये है पावर का फॉर्मूला। तो जो पावर का फॉर्मूला होगा वो होगा V R M S I R M S cos phi. यहाँ पे कॉस फाई को बोला जाता है पावर फैक्टर। तो cos phi is called as power factor. तो चिल्ड्रन ये है पावर का फॉर्मूला। हमने पावर ऑफ इंडक्टर पढ़ा था जीरो, पावर ऑफ कैपेसिटर पढ़ा था जीरो, पावर ऑफ रेजिस्टर पढ़ा था V R M S I R M S. उन तीनों को अलग-अलग याद करने की जगह आप सिंपली ये एक फॉर्मूला याद रख सकते हो और इस एक फॉर्मूला से तीनों फॉर्मूला आ जाएंगे। देखो ये वो ट्रायंगल है, ये था आर, ये था जेड, ये था एक्सएल माइनस एक्सी। मान लेते हैं सिर्फ रेजिस्टर है, सिर्फ रेजिस्टर है, तो, अ, अगर सिर्फ रेजिस्टर है तो यहाँ पे कॉस फाई की वैल्यू क्या हो जाएगी? कॉस फाई होता है, cos phi is R upon Z, correct. Cos phi का वैल्यू होता है आर अपॉन जेड। अगर सिर्फ रेजिस्टर है तो जो जेड है, ऑपोजिशन, ऑपोजिशन कौन कर रहा है? रेजिस्टर। तो जेड की वैल्यू भी आर जितनी ही हो जाएगी। या फॉर्मूले से भी करके दिखा देता हूं। जेड की वैल्यू होती है under root R square plus XL minus XC the whole square. अगर सिर्फ आर है तो ये एक्सएल माइनस एक्सी नहीं है, मत करो इसे कंसिडर। तो जेड की क्या वैल्यू हो जाएगी? आर, ये तो होगा नहीं, जेड की वैल्यू हो जाएगी आर। अगर सिर्फ रेजिस्टर है तो जेड की वैल्यू हो गई आर, कॉस फाई की वैल्यू हो गई R by Z, R by R which is one. तो पावर का फॉर्मूला हो जाएगा V R M S I R M S cos phi. तो पावर हो जाएगा V R M S I R M S, cos phi की वैल्यू तो वन है। यही था ना power of an, uh, power of a resistor, power of resistor का यही हमने फॉर्मूला पढ़ा था ना पिछले वीडियो में। तो वो सारे पावर के फॉर्मूलाज याद रखने से अच्छा है कि ये फॉर्मूला याद रखो और ये ट्रायंगल याद रखो, तो पावर ऑफ रेजिस्टर अपने आप मिल जाएगा। पावर ऑफ इंडक्टर भी इसी तरह से आपको जीरो मिल जाएगा। आप ट्राई करो पावर ऑफ इंडक्टर निकालने के लिए। अगर सिर्फ इंडक्टर है तो जेड हो जाता है under root R square plus XL minus XC the whole square. तो जेड हो जाएगा, आर तो है ही नहीं तो आर गायब, एक्सी भी नहीं है, एक्सी भी गायब, बचा कौन? एक्सएल स्क्वायर। तो जेड की वैल्यू हो जाएगी एक्सएल। अब कॉस फाई क्या होता है? कॉस फाई होता है आर बाई जेड, पर आर तो है ही नहीं, तो cos phi is R by Z, R है ही नहीं, आर जीरो है तो जीरो हो जाएगा। और पावर होता है V R M S I R M S cos phi, पर कॉस फाई तो पूरा जीरो है तो पावर भी जीरो आ जाएगा। तो पिछले वीडियोस में जब हमने इंडिविजुअल पावर्स पढ़े वो पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये फॉर्मूला और ये ट्रायंगल और कॉस फाई निकालने का तरीका ये याद रखोगे तो बाकी सब ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो चलो अगर मैं इस पूरे वीडियो की समरी करूं तो आरएलसी सर्किट के लिए वोल्टेज ऑफ सोर्स होता है ये फॉर्मूला, इंपिडेंस होता है ये, और इंपिडेंस का मतलब होता है net opposition offered by resistor, capacitor and inductor to the current. और ये होता है इंपिडेंस का ट्रायंगल। यहाँ पे जो फाई होता है वो phase difference between voltage and current होता है। कॉस फाई को पावर फैक्टर कहा जाता है, और पावर का जो फॉर्मूला है आरएलसी सर्किट के लिए वो है V R M S I R M S cos phi. और ये सारे फॉर्मूलेज अगर आप अकेले रेजिस्टर, अकेले इंडक्टर या अकेले कैपेसिटर के लिए भी लगाएं तब भी ये सारे फॉर्मूला सही रहेंगे। अगर ये सारे फॉर्मूलाज आप रेजिस्टर इंडक्टर या रेजिस्टर कैपेसिटर या इंडक्टर कैपेसिटर वाले सर्किट के लिए लगाएं तो भी करेक्ट होंगे। तो यही मेन फॉर्मूलाज हैं इस चैप्टर के, यही मेन कंसेप्ट है इस चैप्टर का। अगर सपोज किसी सर्किट में आर नहीं है तो यहाँ we are मत लिखो, यहाँ पे आर मत लिखो। अगर किसी सर्किट में इंडक्टर नहीं है तो एक्सएल मत लिखो, यहाँ एक्सएल मत लिखो, यहाँ एक्सएल मत लिखो। अगर किसी सर्किट में कैपेसिटर नहीं है तो एक्सी मत लिखो, एक्सी मत लिखो, एक्सी मत लिखो। बाकी यूज तो यही फॉर्मूला करना है। तो यही मेन फॉर्मूला है इस चैप्टर के। तो अगले वीडियो में हम इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स करेंगे।